हेलो प्रेंट्स कैसे आप सब लोग आज मैं बनाने जा रही हूं कढ़ाई के कोफते तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं और मुझे क्या चीजों की जर्वत पड़ेगी तो यह मैंने आधा गिलो हमारा चिकन का खीमा धार जो मैंने इसको मिक्सी में कीस लिया है हमसे एक कट्रि दही की जर्वत पड़ेगी मन्तीश्पून हमाररा यह जसन अध्रक का पेस्ट है और मैंने पीास ब्राउन प्रक्ट कर रखिए तो इसकी जर्वत पड़ेगी और एक इंच अध्रक का टुकड़ा है और 14TS हमारा यह जान मिर्च है और है tegen और हमारा नमाप्र तो आप यह देख सकते हैं तो वन टीस्पून हमने यह गरम मसाला लिया है और चार मैंने मीडियम साइज की प्याज लीगी है अब 20-25 हमारे काजू है अब 20-25 ही हमारे बदाम है ठीक है तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम यह मसाला कीसी में तो यह एक करेंगे एक इंच अदरब का टुपड़ा है यह एड़ होगा है और यह आफ टीस्पून वन पोर टीस्पून हमारे मिज़े हैं तो नमक है तरम मसाला तो यह सब चीजस में मैं पीस देती हूँ ठीक है तो चलिए मैं इसको पीस देती हूँ देगी प्रेंट्स यह हमारा मसाला पिस चुका है अब यह हम इसके प्रीमे के अंदर यह सब मसाला एड़ कर देंगे देगी प्रेंट्स हमने यह मसाला एड़ कर दिया है इसमें अब हम इसमें यह हरा धनिया और यह हरी मिर्चा हैं दो हरी मिर्चा हैं और एक मैंने मीडियम साइज की प्यास थी तो यह समाट कर देते हैं और अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे थास से ठीक है तो यह अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है अहम इसके कोफते बनाएंगे तो थोड़ा सा मैं ओईल लगा लेती हूं हाथ पर जितना भी आपको साइज लेना है तो आप वह साइज कर सकते हैं मैंने इतना बड़ा साइज दिया है तो थोड़ा सा मैंने हाथ पर ओईल लगा लिया है यह करके मैं सब कोफते ऐसी ही बना लूंगी देखे प्रेंट्स हमारे यह सबी कोफते रेडी हैं अब मैं इसको 10-15 मिनिट के लिए रख देती हूं और चलिए अब इसका मैं मसाला तयार करूंगी तो वह मैं बना लेती हूं ठीक है इसको मैं रख देती हूं साइज में देखे प्रेंट्स जिस कड़ाय में मैंने ब्राउन प्यास के थी मैं उसी में ही मैं बनाऊंगी है तो सबसे पहले हम एक काजू को बदाम हम थोड़े से फ्राई कर लेते हैं और मैं निकाल लूंगी से एक बावल में तो फ्राई करके मुझे इसको निकालने है तो एक दो मिनट इसको देखे प्रेंट्स यह एक दो मिनट हो रहे हैं इसको हम निकाल लेते हैं रिख लेगे लिख लेगे प्रेंट्स हमारे पाजू और बदा मैंने फ्राई कर लिए अब इसमें हम यह प्याज है तो हम इस प्याज को ब्राउन नहीं करना है हम खोड़ा और पिंग करना है कि सॉप हो जाए हमारी प्याज तो हम इसको सॉप्स कर लेते हैं प्याज को तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपको मेरा घर का देशी खाना कैसा लग रहा है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए शेयर करिए और लाइक करिए एक बार जरूर मेरे स्टाइल से बनाके देखना कड़ाई के कोफते होती मज़ेदार बनते हैं तो चलिए इसको हम लाइट पिंग करेंगे पहले प्यास हो गई है अब इस रेश पे हम इसमें रसना दरा का पेस्ट अड़ करूंगी मैं तो यह अशना दरा कमें क्रेश पैट कर देखें इसमें साथ अच्छे चेश हम मिस्स कर देखेंगे थोड़ा से जो लखना दरा का ख्लेवर है जो थोड़ा से पकाती हो फिल लागाए तो एक बल मिलेट इसको अजछना दरब के साथ तो यह मैं भूनेंगी तो नसना दरब को कच्छा पान है वो निकल जाएगा तो एक डूमिनेट हम इसको नसना दरब डाल के भूनेंगे अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी दही थोड़ा मैं बचा लेती हूँ अब दही दाल के भी हम अच्छे से इसे मिक्स करनेंगे अब दही हमारा अच्छे से खिटावा होना चाहिए बहुत जल्दी बन जाते हैं हमारे कडाई के कोपते अब हम जो है इसमें कोपते आट कर देंगे पानी हमें बिल्कुल नहीं आट करना है इसमें आक्स्ट्रा जो दः का पानी है तो हमारे चिकन तो पौरण ही गल जाता है तो हम धापने इसको दलाने में तो एक एक करके मैं इसमें सब कोप्ते आड़ कर दिए अप्खल के हाथ से हमें इसको चलाना है कि हमारी कोप्ते तूप में जाए इसको दिला लेगा तो हम यह मैंने 1 4 टी स्पून खोटी भी लाल मिश्ट दिया 1 4 टी स्पून नमक लिया देगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगी रखिएगा कि मैंने उसमें भी आड़ किया है कोफ्तों के अंदर और यह रोस्ट मैंने यह कर लिया थे तो यह सब ची प्राइब कर लिये थे काजू बदाम और इसको मैं पाज से दस मिनट सेंपे पगाऊंगी ढग के लिए फ्रेंड्स हमें इसको बीट-बीट में से चलाते जाना है इस तरह से अब चलाईएगा इसमें गए दो मेंने हरी मिर्चे इस तरह से काटने है इस तरह से आड़ कर द हमारे परफेक्ट कढ़ाई की कोफते रेडी है अब और थल्के हाथ से इसको से हम सर्फ करते हैं हमें इसको मिकाल लेते हैं लेटर में कि अधिए फ्रेंट्स हमारे कढ़ाई के कोफते रेडी हैं आप एक बाद जरूर प्राइब करके देखेगा मेरे स्टाइल से और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए शेर करिए और लाइक करिए बाए बाए